हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हम अपने Paytm अकाउंट से अपने बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कैसे करें, अपने या दूसरे किसी के बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कैसे करें। तो इसके लिए चलेंगे हम अपनी मोबाइल स्क्रीन पे और यहाँ पर हम अपने Paytm को ओपन कर लेंगे और यहाँ पे हमें टू बैंक और सेल्फ बैंक अकाउंट पे क्लिक करना है। और यहाँ पर अगर आप किसी दूसरे के बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो इंटर बैंक अकाउंट डिटेल्स इस पे क्लिक करेंगे। अगर आप अपने खुद के बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं टू सेल्फ अकाउंट पे क्लिक करेंगे। हम अपने खुद के बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो हम टू सेल्फ अकाउंट पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पर आप जिस भी अपने बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उस बैंक को आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। हम पंजाब नेशनल के बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर पंजाब नेशनल बैंक को सिलेक्ट रहने देंगे और यहाँ पर प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पर हम जितने भी पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अपने अकाउंट में वो पैसे यहाँ पे डाल लेंगे। हम पाँच रुपये ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो पाँच रुपये यहाँ पर हम डाल लेंगे। और यहाँ पर हम जिस भी बैंक अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उस बैंक अकाउंट को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आप किसी बैंक अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप अपने बैंक को सिलेक्ट कर लें या फिर न्यू बैंक अकाउंट भी यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। और अगर आप अपने Paytm से ही पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो Paytm बैंक में क्लिक कर सकते हैं और Paytm से पैसे अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से पैसे ट्रांसफ़र करेंगे तो यहाँ पर हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सिलेक्ट रहने देंगे और पे पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पर हम अपनी यूपीआई आईडी की पिन को डाल लेंगे, ओके कर देंगे। यहाँ पर हमारे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से जो हैं पैसे हमारे पंजाब नेशनल बैंक में पाँच रुपये ट्रांसफ़र हो गए हैं। आप इस तरीके से अपने Paytm से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपका कोई सवाल।